हेलो फ्रेंड्स, दोस्तों बसंत का मौसम अब आने ही वाला है और दोस्तों ये बसंत का मौसम ढेरों फूलों का मौसम होता है और इसी मौसम में ये गुड़हल आप देख रहे हैं। तो अभी तेज़ ठंड जो पड़ रही थी उसमें गुड़हल की पत्तियाँ पीली हो होकर गिरती जा रही थी। तो अभी फरवरी का महीना आ चुका है, तो इसी समय गुड़हल पर कुछ हमें ऐसे काम करने चाहिए ताकि आगे गर्मियों तक और उसके आगे भी ये गुड़हल का पौधा हमारा खूब भर भर करके फ्लावरिंग करता रहे। तो दोस्तों इसके लिए कुछ केयर टिप्स हैं, वो आपको शेयर करता हूं। तो सबसे पहले आप क्या करें कि आपका जो पुराना गुड़हल का पौधा है उसकी रूट प्रूनिंग करें और आप देखें उसको, उसकी निकाल करके उसको कंटेनर में से निकाल करके देखें, अगर उसकी फाइब्रस रूट्स बहुत ज़्यादा अगर हो गई हों तो आप उसको अच्छे से निकाल के बाहर कर दें और इसकी जो मेन रूट रूट्स हैं उसको आप बचा करके रखें। मेन रूट्स आप न काटें, बस फाइब्रस रूट्स को आपको कट करना है। और इसके लिए आप पॉटिंग मिक्स तैयार कर लें, पुरानी वाली मिट्टी अब न डालें। मिट्टी जो आप तैयार करें उसमें आप चाहें तो अभी देखिए मटर के छिलके मिल रहे हैं, आप उसको मिला सकते हैं। ये स्लो रिलीजिंग फर्टिलाइजर का काम करेगा। और थोड़ा इसमें भूसा भी मिला लें, वो पौधे की जड़ों को गर्म रखेगा और ताकत भी देगा। और थोड़ा सा नीम खली और हल्का सा इसमें पोटास डाल करके आप गमले में डालें। तो दोस्तों जो गमला लें उसमें आप नीचे एक टिकड़ी रख करके और ये जो पॉटिंग मिक्स आपने तैयार किया है उसको इसमें डाल दें और ये बहुत ही ज़बरदस्त पॉटिंग मिक्स आपकी तैयार होगी। उसके बाद इसके पौधे को इसमें सेट कर दें और सेट करने के बाद आप इसमें वाटरिंग करें। तो फ्रेंड्स ये वीडियो जो है गुड़हल के लिए है कि गुड़हल की कैसे हम फरवरी में ही कुछ ऐसे काम कर रहे हैं जिससे कि आगे चल कर के हमको ढेरों के ढेरों फ्लावरिंग हमको मिलता रहे। और अभी गुड़हल का सीजन बस आ ही गया है। तो दोस्तों इसको सेट करने के बाद इसमें वाटरिंग कर देते हैं। फुहार के माध्यम माध्यम से आप वाटरिंग करें और ओवर वाटरिंग कभी नहीं करनी चाहिए। और इसके बाद जब पौधा हमारा 10-15 दिन पुराना हो जाए, पंद्रह लगभग 15 दिन के बाद ही आप इसमें एक बार फिर से नीम खली को सरसों की खली के लिक्विड में डाल करके आप अच्छी तरह से मिला लें और हल्का सा इसमें एक बार पोटास और डाल लें। पोटास डाल करके और इसको अच्छी तरह से मिक्स करके आप पौधे को दे दें। और इसको बस एक महीना आप बस एक महीने में एक बार इस तरह से दे दें। पोटास दूसरे महीने में आपको पोटास नहीं देना है। पोटास इसलिए कि अभी ठंडी का थोड़ा समय है तो ठंडी से बचने के लिए पोटास की ज़रूरत पड़ती है और ये इस पौधे को स्ट्रेंथ भी देता है। तो फ्रेंड्स ये रहा गुड़हल पौधा। तो ये वीडियो अगर आपको इन्फॉर्मेटिव लगा हो तो प्लीज़ इसे लाइक करें, शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें।
तो फ्रेंड्स, आप भी इसी तरह से अपने गुड़हल की केयर केयरिंग कर लें, फरवरी के महीने में ही तुरंत कर लें, ताकि आपको होली के समय तक खूब ढेर सारी फ्लावर इस गुड़हल के पौधे से मिल सकें और आगे भी गर्मियों में भी खूब ढेर सारे फ्लावर मिलते रहें। तो दोस्तों, वीडियो देखने के लिए आपको थैंक्स फॉर वॉचिंग।